तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक मैकेनिज्म लगा रखा है, इसको हम adjust करके जो combi brake है उसकी सेंसिटिविटी को adjust कर सकते हैं। इतना मूवमेंट हमारा पीछे के ब्रेक का है एंड इससे आगे का दोनों का है, पीछे और आगे। इसके ऊपर ये जो रस्टिंग दिख रही है इसी की बात कर रहा था मैं। अगर आपकी बाइक में कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम है, मतलब जब आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करते हैं तब कुछ अमाउंट में आपका जो फ्रंट ब्रेक है वो भी अप्लाई होता है, then ये वीडियो आपको डेफिनेटली देखनी चाहिए, because इस वीडियो में हम इसका जो बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल है वो जानने वाले हैं, प्लस में इसको इम्प्लीमेंट क्यों करा गया, इतना क्या सेफ है ये, इतना क्यों ज़रूरी है ये, प्लस में इसकी लिमिटेशंस क्या हैं, मतलब ये किस सरफेस पर आपके साथ काम करेगा, किस सरफेस पर ये आपके खिलाफ काम करेगा उसके बारे में, प्लस में इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं तो उनको ठीक कैसे करा जाए और उनसे बचा कैसे जाए, maintanance वाला पार्ट है वो भी डिस्कस करेंगे। So hey guys, welcome back to the channel, my name is Jeet and without wasting much time let's get started. But उससे पहले बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं Carpium bike scanner. So basically Carpium bike scanner की हेल्प से आप अपनी बाइक को प्रॉपर्ली स्कैन कर सकते हैं, उसके कोड्स हैं उनको डायग्नोज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, सर्विस रीसेट कर सकते हैं एंड साथ ही साथ जो लाइव डेटा है बाइक का उसको भी आप एक्सेस कर सकते हैं। एंड अभी इनकी एक क्विक फ्लैश सेल चल रही है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप उससे जाकर के इनका कोई भी प्रोडक्ट परचेस करते हैं तो आपको फ्लैट 15% डिस्काउंट मिलेगा। And now back to the video. Alright, so start करते हैं। सबसे पहले कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम है वो कैसे काम करता है उस चीज़ को समझने से। तो समझने में थोड़ी आसानी रहे उसके लिए मैंने थोड़ा सा बाइक को डिसमेंटल कर दिया है। जो जो चीज़ें कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम या फिर हीरो के केस में इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम के बीच में आ रही थी उन सबको हटा दिया है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हमारा जो रियर ब्रेक pedal है उसके पास में जो यूनिट लगी हुई है उससे। तो नॉर्मल मोटरसाइकिल में क्या होता है, जब आप पीछे वाला ब्रेक pedal दबाते हैं तो इस रोड के थ्रू यहाँ पर ये वाली जो छोटी वाली रोड है, ये वाली, ये कनेक्टेड रहती है। तो जैसे ही आप इसको दबाएंगे तो वो वाला जो पिवट है वो उसको आगे की तरफ खींचेगा। ये रोड जो है ये आगे खींचेगी और ये जो ब्रेक है इस कैम की वजह से अप्लाई होंगे कुछ इस तरीके से। एक बार फिर से मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये मैंने ब्रेक प्रेस करा, जो रोड है एज you can see वो मूव कर रही है एंड उसकी वजह से जो पीछे वाले ब्रेक हैं वो अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक फंडा क्लियर है। अब हो क्या रहा है, combined braking system, sync braking system, integrated braking system, हर कंपनी ने पेटेंट की वजह से अलग-अलग नाम रख रखे हैं, काम एक ही है। हो क्या रहा है, अपन पीछे वाला ब्रेक दबाते हैं तो ये जो है ये मैकेनिज्म यहाँ पर बीच में इन्होंने दो तीन चीज़ें और निकाल दी हैं। उनमें से एक जो है, इसको मैं खोल के भी दिखाने वाला हूँ आपको अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे तो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक मैकेनिज्म लगा रखा है, जब हम इस pedal को प्रेस कर रहे हैं तो एज you can see ये मूव कर रहा है। तो एक पिवट यहाँ पर दे दिया, यहाँ पर ये क्लैंप लगा दिया, उस क्लैंप में एक केबल लगी हुई है ये वाली, जैसे हमारा फ्रंट वाला जो ब्रेक होता है उसमें ये केबल लगी हुई होती है, वैसे ही रियर ब्रेक में यहाँ पर केबल लगा रखी है और ये केबल यहाँ से निकलते हुए इधर से आते हुए इस केबल को फॉलो करते हुए चलते हैं अपन, इधर से आते हुए यहाँ तक आ रखी है। एक बार मैं दूसरी साइड आ जाता हूँ एंड फिर ये केबल यहाँ से डायरेक्ट नीचे की तरफ जा रखी है एंड ये यहाँ पर लगी हुई है, यहाँ से ये फ्रंट वाली जो ब्रेक कैम है उसमें लगी हुई है। तो नॉर्मली फ्रंट ब्रेक अपने कैसे काम करते हैं, ये अपना फ्रंट ब्रेक लीवर है, इसको हम दबाते हैं तो इस केबल के अंदर जो wire है वो इस केबल में से यहाँ पर ये जो कैम है इसमें इसको एक्टिवेट करता है, कैम मूव करती है, लेदर है वो बाहर की तरफ निकलते हैं और वो जो ड्रम है उससे चिपकते हैं, ऐसे ब्रेक काम करते हैं। अभी सेम प्रिंसिपल पीछे वाला ब्रेक कर रहा है, तो ये वाली जो केबल है ये यहाँ पर आ रखी है और ये जो कैम है उसमें यहाँ पर कनेक्ट हो रखी है। अब इसमें आप दो लेटर्स देख सकते हैं, एफ सी। एफ का मतलब है फ्रंट, मतलब अपना आगे वाला जो ब्रेक केबल है वो ये है। सी का मतलब है combi brake या फिर कंबाइंड ब्रेकिंग, तो ये उसका है। अब यहाँ पर ये जो गैप है इसको हम adjust करके जो combi brake है उसकी सेंसिटिविटी को adjust कर सकते हैं, मतलब पीछे वाला ब्रेक दबाने पर आगे वाला ब्रेक कितना दबना चाहिए वो हम यहाँ से adjust कर सकते हैं। इसको अगर हम खोल देंगे तो ये सेंसिटिविटी कम हो जाएगी, मतलब पीछे वाला ब्रेक ज़्यादा काम करेगा, फ्रंट ब्रेक है वो कम काम करने लग जाएगा। इसी पर हम इसको टाइट कर देंगे तो सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, मतलब पीछे वाला ब्रेक pedal हम दबाएंगे तब आगे वाला भी ज़्यादा प्रेस होगा उसके कंपैरिजन में। तो ये जो ओवरऑल ब्रेकिंग सिस्टम है, मेरे ख्याल से sync braking system, integrated braking system, combi brake system सारा मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अब बात करते हैं कि इसको इम्प्लीमेंट करने की क्या ज़रूरत पड़ी। तो पहला टू व्हीलर जो कि मैंने चलाया था जिसमें combi brake था वो था एक्टिवा। एंड एक्टिवा की जो उस टाइम पे सस्पेंशन एंड ओवरऑल जो चैसी ज्योमेट्री आती थी एंड जो व्हील साइज आता था उसके हिसाब से उसका फ्रंट व्हील बहुत जल्दी स्किड होता था। तो उसमें मेरे को combi brake का बहुत सही यूजेज लगा। आप पीछे वाला ब्रेक अपने हिसाब से लगाइए एंड उसका कुछ अमाउंट फ्रंट वाला जो व्हील है उसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा एंड जो ब्रेकिंग है वो नॉर्मल ब्रेकिंग से काफ़ी बेटर तरीके से होती थी एंड स्कूटी सेफली रोड पे चल रही है तो रुक जाती थी। अब गवर्नमेंट ने वो चीज़ नोटिस करी एंड उन्होंने वो जो इम्प्लीमेंटेशन है वो बाइक्स पर कर दी, क्योंकि सेफ्टी स्टैंडर्ड्स बढ़ रहे थे। तो इसलिए उन्होंने क्या करा कि 125 सीसी तक की जो मोटरसाइकिल्स आती हैं उनमें आप एबीएस मत दीजिए, उनमें आप combi brake से काम चला सकते हैं। तो अब ये काम कैसे करता है, एज I said पीछे वाले व्हील के जब आप ब्रेक्स अप्लाई करते हैं तो आगे की तरफ कुछ अमाउंट जाता है। अब उसमें सेफ्टी वाइज क्या बेटर है, वो यही है कि आप अगर अकेला पीछे वाला व्हील अप्लाई करेंगे ब्रेक्स के लिए तो उसमें पीछे वाला व्हील स्किड होगा एंड पीछे वाले व्हील से उतनी अच्छी ब्रेकिंग नहीं आती है जितनी फ्रंट वाले व्हील से आती है, फ्रंट वाले ब्रेक से आती है। लेकिन फ्रंट वाले ब्रेक सेंसिटिव होते हैं, तो अगर आप स्किल ड्राइवर नहीं है, स्किल राइडर नहीं है, या फिर पैनिक सिचुएशन है, आपका दिमाग फ्रीज कर गया है, तो आप एकदम से फ्रंट वाले व्हील को ग्रैब करेंगे तो उसमें होगा क्या कि स्किड होकर के आपके गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। वहीं पर अगर आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करते हैं, combi brake एक्टिवेटेड है आपका, मतलब डायल्ड इन है, तो होगा क्या, आपका पीछे वाला व्हील स्लो डाउन होगा, आगे वाला जो व्हील है वो भी स्लो डाउन होगा एंड सेफली आपकी मोटरसाइकिल रुक जाएगी टारमैक पर। और अगर पीछे वाला व्हील आपका स्किड करता भी है पैनिक सिचुएशन में, तो पीछे वाला जो व्हील है वो इन मोटरसाइकिल्स में बहुत ईजी टू हैंडल होता है कंट्रोल करना। पीछे का जो स्वे है, जब पीछे वाला व्हील लॉक होता है तो बाइक जो स्वे करती है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। फ्रंट वाला व्हील स्किड होता है हाउएवर, तो उसको कंट्रोल करना बहुत डिफिकल्ट होता है, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा स्किल्ड राइडर होना ज़रूरी है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये जो combined braking system, sync braking system, integrated braking system ये अप्लाई कर दिया एंड समवट ये आपको कहीं ना कहीं सेफ्टी अच्छी ही प्रोवाइड कर रहा है नॉर्मल ब्रेकिंग के कंपैरिजन में। पर एक लिमिटेशन वाली बात आती है जो कि मैंने बताया था कि डिस्कस करेंगे, वो क्या है? वो ये है कि कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम रोड पर अच्छे सरफेस पर तो बहुत बढ़िया काम करता है, लेकिन जैसे ही आप ग्रेवल पर आते हैं, कंकर पत्थर वाली रोड पर आते हैं, मिट्टी वाली रोड पर आते हैं, तब जैसे एबीएस प्रॉब्लम करता है वैसे ही <laughs> कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम भी प्रॉब्लम करता है। सो एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं, आप कंकर पत्थर वाली रोड पर चल रहे हैं, combi brake आपका रोड के हिसाब से सेट है, मतलब आपने combi brake को इस हिसाब से सेट कर रखा है कि मान लो आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट, तो उसका fifty to fifty five percent front वाले व्हील पर भी जा रहा है ब्रेकिंग। उस सिचुएशन को आप एज इट इज ग्रेवल पर ले आते हैं, कंकर पत्थर वाली रोड पर। वहां पर आप पीछे वाला व्हील अप्लाई करते हैं, पीछे वाला टायर स्किड होता है, जैसा मैंने बताया पीछे वाला टायर स्किड होगा उसको आप इजीली कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन क्योंकि उसका फिफ्टी परसेंट के समथिंग अमाउंट फ्रंट वाले व्हील पर भी जा रहा है और कंकर पत्थर वाली रोड है, तो आपका फ्रंट वाला व्हील लॉक हो जाता है एंड आपका फ्रंट व्हील भी स्किड करता है। अब आपके दोनों व्हील स्किड कर रहे हैं एक ब्रेक से, तो आप क्या करोगे, आप गिरोगे, ऑब्वियस सी बात है, एंड ये काफ़ी खतरनाक होता है। सेम कहानी मिट्टी में है, मिट्टी में जब आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करने चलेंगे तो आगे वाला व्हील भी स्किड करता है एंड अगर आ, मतलब रेगिस्तान टाइप मिट्टी है तब तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, गिर गए तो भी क्या ही होगा। लेकिन चिकनी मिट्टी में जब ऐसा होता है और चिकनी मिट्टी पर बंदा गिरता है तो वो सड़क पर गिरने के बराबर ही दर्द होता है उसमें। उसके अलावा अगर आप स्टंट राइडिंग करते हैं तो भी आपको combi brake है उसको बंद करना पड़ेगा, बिकॉज अगर आप लेट्स सपोज व्हीली कर रहे हैं एंड व्हीली में आपका जो फुट कंट्रोल होता है वो ऑब्वियस सी बात है रियर व्हील पर ही होता है, क्योंकि फ्रंट वाला व्हील हवा में है। अब आपने पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करा बाइक को वापस से टारमैक पर लाने के लिए, तो हवा में आपने पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करा, तो पीछे वाला ब्रेक जब पीछे वाले टायर पर लग रहा है तो बिकॉज उसमें रेजिस्टेंस है तो वो स्किड नहीं होगा, लेकिन वो उसका कुछ अमाउंट आगे वाले व्हील पर भी जा रहा है, तो आपका आगे वाला व्हील बिकॉज हवा में है, उस पर ज़्यादा फोर्स वगैरह नहीं लग रहा है, तो आगे वाला टायर आपका लॉक रहेगा। अब आपने ब्रेक एकदम टच करते टाइम ही छोड़ा है तो वो जो व्हील है उसको अनलॉक होने में थोड़ा टाइम लगता है, और अगर आगे वाला टायर टिकते टाइम, लैंड करते टाइम किसी कंकर पत्थर वाले सरफेस पर टिक गया तो आप क्रैश करेंगे बहुत बढ़िया वाला। मुझसे मत पूछना, <laughs> मैं पहले स्टंट प्रैक्टिसेस करता था तो हॉर्नेट 160R में combi brake आता है, एंड ड्रम ब्रेक का combi brake तो कुछ भी नहीं है, जब डिस्क ब्रेक का combi brake हिट करता है ना आपको, तब कसम से बहुत स्कार्स आते हैं बॉडी पर। एनीवेज उसका तो मैंने फिर डिलीट ही कर दिया था कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम, because disc में कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम की सेंसिटिविटी आप कंट्रोल नहीं कर सकते, वो प्री डायल्ड आता है। तो उस केस में जब आप मिट्टी वगैरह पर, ग्रेवल पर चलाते हैं तो वो काफ़ी अनसेफ हो जाता है, और हमारे इस एरिया में अच्छी रोड्स के मुकाबले ख़राब रोड्स बहुत ज़्यादा हैं, तो उसके लिए डिस्क ब्रेक में combi brake मैं तो सजेस्ट नहीं करता किसी भी मोटरसाइकिल में। जो ड्रम वाला combi brake है वो फिर भी ठीक है क्योंकि उसमें आप adjust कर सकते हो। तो अब आप combi brake को गाली मत दो, आप ऐसा करो जब आप रोड पर चलते हो तब आप combi brake की सेंसिटिविटी उस हिसाब से करके रखो, और जब आप ख़राब रास्तों पर चलते हो, कंकर पत्थर वाले रास्तों पर चलते हो, तब जो combi brake की सेंसिटिविटी है उसको कम करके रखो, मतलब पीछे वाला ब्रेक अप्लाई हो, आगे वाला ना के बराबर हो, ऐसे करके रखो। तो वो थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बट वही है, सस्ते में ABS जैसा काम चाहिए तो यही होगा। एंड आई थिंक शुरू के दो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स हो गए हैं, क्या प्रिंसिपल है, क्यों इंप्लीमेंट करा है, और एक्चुअली तीन हो गए, तीसरा ये कि ये इसके लिमिटेशंस क्या हैं। अब बात करते हैं फोर्थ एंड फिफ्थ कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या क्या आती हैं एंड उनका सोल्यूशन क्या है। तो इस पर्टिकुलर बाइक में क्या हुआ है कि जब आप पीछे वाला ब्रेक अप्लाई करते हैं तो ये pedal है ये वापस नहीं आता है, जो pedal है वो इसको टच करना चाहिए, लेकिन हो क्या रहा है, ब्रेक हमने अप्लाई करा, ब्रेक हमने छोड़ा, ये यहीं पर रह रहा है, इसको यहाँ पर होना चाहिए, ये रह रहा यहाँ पर है। तो उसकी वजह से जो पीछे वाला ब्रेक है उसके जो ड्रम्स हैं, मतलब जो ब्रेक शूज़ हैं, वो जो इसका ड्रम है, जो इसका अंदर का लाइनर है, उस पर हल्के हल्के घिसते हुए चल रहे हैं, जो कि इसकी लाइफ के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि एक तो आपके ब्रेक शूज़ जल्दी वेयर आउट होंगे, दूसरा इसमें हीट जनरेट हो रही है एक्सेसिव, तीसरा ड्रैग क्रिएट हो रहा है तो उससे आपकी fuel efficiency, acceleration, top speed तीनों ही इफेक्ट हो रहे हैं। उसके अलावा भी प्रॉब्लम ये आ रही है कि एक्स्ट्रा ब्रेक डस्ट क्रिएट हो रही है। ब्रेक डस्ट क्या करती है, ज़्यादा कलेक्ट हो जाती है तो फिर ब्रेकिंग कम होने लगती है, फिर की की ऐसे करके जो वो नॉइज़ आती है ना, स्क्वीकी नॉइज़, वो आने लगती है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स की जड़ क्या है, ये गैप है। अब ये प्रॉब्लम्स आती हैं, होता क्या है, ये जो wire है ये ओवर द टाइम ऑब्वियस सी बात है डिग्रेड होगा, इसमें डर्ट डस्ट वगैरह सारी चीज़ें जाएंगी।
नीचे की साइड से जाएगी थोड़ी बहुत डस्ट, थोड़ी बहुत डस्ट है वो फ्रंट साइड से जाएगी। ये ओवर द टाइम डिग्रेड होगा तो उसमें से भी कुछ ना कुछ सीपेज ज़रूर होता है, रस्टिंग वगैरह आएगी। ये जो केबल है इसके अंदर स्टील वाली, वो धीरे धीरे rust पकड़ने लगेगी, तो ये सारी चीज़ें होंगी। अब सीधी सी बात है, हर कंपनी क्वालिटी ड्रॉप कर रही है, तो उसकी वजह से ये जो सारा सिस्टम है वो इफेक्टेड होता है। अब उससे ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। तो उसका सोल्यूशन क्या है? उसका सोल्यूशन ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि combi brake को एकदम लूज छोड़ देते हैं एंड उनके हिसाब से हो गया। बट ये वाला जो इशू है, ये combi brake को आप कैसे भी adjust कर लो, ये तब तक सही नहीं होगा जब तक इसकी प्रॉपरली खुल करके डिसमेंटल होकर के अच्छे से सफाई नहीं होगी, टाइम टू टाइम लुब्रिकेशन नहीं होगा। तो इसका सोल्यूशन क्या है? अगर wire जाम हो गया है तो आपको wire चेंज करना है। अगर यहाँ पर आपको ये वाला इशू आ रहा है जो कि मैं फेस कर रहा हूँ कि ये जो pedal है ये पूरा ऊपर नहीं जा रहा है, तो इसको खोल करके अच्छे से आपको डीजल से clean करना है। फिर इसको फिट करते टाइम ग्रीस वगैरह, हल्का हल्का ग्रीस वगैरह लगा करके इसको फिट करना है। कंपनी ने देखो कोशिश पूरी करी है, डस्ट कवर भी दिया है, इधर ये प्लेट का डिज़ाइन भी इसी तरीके से रखा है, बट फिर भी ये वाला जो एरिया है ये खुला है, ये सबसे नीचे है बाइक में। तो जब बाइक कच्चे रास्ते में चलेगी, धूल मिट्टी उड़ेगी, तो होगा क्या, इवेंचुअली इसके अंदर मिट्टी जाएगी, वो अंदर जाके फंसेगी। उसका सोल्यूशन क्या है, वॉशिंग कराते टाइम यहाँ पर अच्छे से आप प्रेशर वॉशिंग कराइए और wd40 या फिर ऑयल वगैरह लगाएंगे तो देखो मिट्टी पकड़ेगा वो ज़्यादा, wd40 सबसे कम मिट्टी पकड़ता है, इसलिए बता रहा हूँ। और इसकी जो ये कैम है, इन सारी चीज़ों को आपको lubricate करके रखना पड़ेगा। मिट्टी लगे धुलाइए, फिर से lubricate करिए। उसके अलावा इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। ये एक एक्स्ट्रा हेडेक ऐड हो गया है बाइक कम्युनिटी वाले लोगों के लिए, जिससे हमें डील आउट करना है। हालांकि कुछ कंपनीज़ ने इसका जो डिज़ाइन है वो इससे थोड़ा सा बेटर करा है, जिससे उनमें प्रॉब्लम कम आ रही है, but it is what it is. Splendor lover हैं अपन, तो अपने को इतना तो करना पड़ेगा। तो अभी मैंने बता दिया इससे बचना कैसे है। बचना ऐसे ही है, मिट्टी लगे उसको धुलाइए, wd40 से इसकी क्लीनिंग करिए। लेकिन जब बात यहाँ तक आ जाए, इस पर मैंने 2-3 बार wd40 मारा है, clean करने की भी कोशिश करी है, मज़ा नहीं आ रहा है, तो मैं इस पूरे को डिसमेंटल करूँगा, अच्छे से clean करूँगा, फिर से फिट करूँगा एंड फिर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो जो टोटल 5 चीज़ें मैंने आपको बताई थी उनके मेरे ख्याल से मैंने इस वीडियो में जवाब दे दिए हैं। अब अगर आप इस वीडियो में अभी भी बने रहते हैं तो आपको ये सारा यूनिट जो है ये खुला हुआ देखने को मिलेगा एंड इसको रिपेयर कैसे करते हैं, मतलब प्रॉपर्ली clean वगैरह करके फिर से फिट कैसे करते हैं, वो सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो अभी बस ज़्यादा टाइम वेस्ट करे बिना अपनी जो डिसमेंटलिंग है उसको स्टार्ट करते हैं। और वैसे मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि ये जो अभी मैं करने वाला हूँ इसको आप पीरियोडिक maintanance के तौर पर भी ले सकते हैं। ये बाइक तो क्या है कि खड़ी ज़्यादा रही है तो उसकी वजह से इसमें पानी की वजह से भी थोड़ी थोड़ी रस्टिंग आई है, प्लस में इसकी बहुत ख़राब हालत रखी गई है इस बाइक की कुछ टाइम तक, तो वो कीचड़ वगैरह मिट्टी वगैरह अंदर जा कर के जम चुकी है, तो उसकी वजह से भी हो रहा है। लेकिन आप अगर रेगुलर बाइक यूज़ करते हैं तो मेरे ख्याल से 12 से पंद्रह हज़ार किलोमीटर के बीच में सही टाइम रहेगा इसको खोल करके अच्छे से इसकी प्रॉपर सर्विसिंग करके फिर से फिट करना। बाकी हर 500 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर या जब भी आप बाइक की वॉशिंग करते हैं तो इसको प्रॉपरली वॉश कराना और lubricate करना एक गुड प्रैक्टिस रहेगी एक हेल्दी कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम की लाइफ के लिए। तो अब इसकी डिसमेंटलिंग करते हैं। अगर आप ये खुद करने वाले हैं तो ये सब आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, खाली जो साइलेंसर है, जो एग्जॉस्ट है बाइक का, उसको आपको निकालना पड़ेगा। आगे दो टेन मिलीमीटर के बोल्ट्स लगते हैं, पीछे एक यहाँ पर ट्वेल्व मिलीमीटर का बोल्ट लगता है। मैंने फुटरेस्ट ब्रैकेट भी हटा रखा है ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके। मैं ये शूटिंग पर्पज से कर रहा हूँ, आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जॉस्ट निकालना है एंड फिर जैसा मैं आगे करने वाला हूँ एज इट इज़ आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। तो अभी हमारा स्टेप वन रहेगा ये जो स्पीड पिन लगी हुई है इसको रिमूव करना, बिकॉज ये जो शाफ्ट लगी हुई है जो कि मैन स्टैंड को होल्ड रखती है, उसी शाफ्ट के अंदर जो हमारा ब्रेकिंग सिस्टम है, मतलब जो ब्रेक pedal है उसका जो पिवट है वो है, तो इसलिए ये स्पीड पिन निकालेंगे एंड ये वाली जो शाफ्ट है इसको इस साइड से टैप करके उधर पुश करेंगे। एंड अभी बिकॉज ये जो शाफ्ट है ये निकलेगी तो मैन स्टैंड भी निकलेगा, तो इसकी जो स्प्रिंग है उसको भी निकाल लेते हैं। और अभी यहाँ पर यूज़ करेंगे पेनिट्रेटिंग फ्लूइड, तो उसके लिए मेरे पास तो wd40 है। एंड ये शाफ्ट कितनी आसानी से निकलेगी वो डिपेंड करता है कि आपकी बाइक कितनी नई है, क्योंकि जैसे जैसे बाइक पुरानी होती है ये जो मैन स्टैंड है ये चैसी के साथ इस शाफ्ट की हेल्प से rust वेल्ड होने लगता है। तो मतलब ये शाफ्ट है ये मैन स्टैंड के अंदर वाला जो सेक्शन है उसमें rust वेल्ड हो जाती है एंड फिर इसको निकालना क्वाइट टू इम्पॉसिबल हो जाता है, फिर आपको इसको कट करके ही निकालना पड़ता है। तो अभी इसी तरीके से इसको ऑल द वे निकालना है। अभी बाइक को मैं मैन स्टैंड से हटा लूँगा, साइड स्टैंड पर रखूँगा, तो उस टाइम Camera के लिए ये एंगल थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसलिए मैं इसको हटा करके इसको निकाल लेता हूँ। एंड दूसरी साइड से ये निकलते हुए इसके जो शॉट्स हैं वो आप लोग देख लीजिएगा। इसके ऊपर ये जो रस्टिंग दिख रही है इसी की बात कर रहा था मैं, इसी से जो rust वेल्डिंग है वो फॉर्म होती है। अब ये अर्ली फेज पर है तो इसलिए इसको निकालना इजी था, और लुब्रिकेशन ने, पेनिट्रेशन ने कितना काम किया है वो भी आप देख सकते हैं। अदरवाइज़ ये ड्राई था। अभी इसके ऊपर जब फ्लूइड लगा है तो ये जो rust है इसने अपनी जगह छोड़ी है एंड तभी ये इतना आसानी से निकल पाया है। ऑलराइट, सो अब बारी है ये जो यूनिट है इसको रिमूव करने की। तो उसके लिए सबसे पहले ये जो टेन मिलीमीटर का बोल्ट है इसको हम रिमूव करेंगे।
ये निकाल लिया। उसके बाद में प्लास्टिक कवर है पीछे की तरफ, उसको कुछ इस तरीके से करते हुए जो ये डस्ट कवर है इसमें यहाँ पर दो टैप्स लगे हुए हैं, उनको पुल आउट करना है एंड फिर जो डस्ट कवर है वो ऑल द वे पीछे की साइड स्लाइड हो जाएगा। अब बारी आती है इस वाले बोल्ट को रिमूव करने की, जो कि है 12 मिलीमीटर का। इसको निकालते टाइम जो ये असेंबली है इसको होल्ड करके रखना है। जब बोल्ट निकल जाए उसके बाद जो pedal है उसको ऊपर की साइड करेंगे तो जो ब्रेक स्विच वाली जो स्प्रिंग है वो भी निकल जाएगी। एंड फिर ये जो असेंबली है इसको हम बाहर की साइड करेंगे तो इसके पीछे का जो डस्ट कवर है ये भी आ जाएगा। एंड अभी हमारा जो ब्रेक pedal है वो भी नीचे की साइड आ रहा है। तो अभी इसको जिस चीज़ ने होल्ड करके रखा है वो एक ये पीछे वाली स्प्रिंग है, ये जो रोड है ये है, एंड ये जो केबल है फ्रंट ब्रेक को जो जा रही है वो। तो अभी एज ए नेक्स्ट स्टेप जो केबल है उसको इसका यहाँ पर एक क्लैम्प बना रखा है, उससे अलग करना है। तो ये थोड़ा सा ट्रिकी लग रहा है, इसलिए ये 10 मिलीमीटर का जो बोल्ट है इसी को लूज़ कर लेंगे, क्लैंप ही निकल जाएगा, उसके बाद केबल फ्री हो जाएगी। अभी as a next step because हमें थोड़ा सा मूवमेंट मिल गया तो उसके लिए हम ये जो स्प्रिंग है इसको निकाल सकते हैं। तो इसको इस साइड से डी अटैच करने की कोशिश करते हैं, ये निकल गई। अभी इसको अंदर की तरफ से निकालना है, बट अभी दिखाना मुश्किल है, तो मैं जब इसको निकाल लूँगा तब आपको शोकेस करूँगा, तब तक इसको ऐसे ही लगे रहने देते हैं। अभी डिस्कनेक्ट करने के लिए हमें सबसे पहले जो केबल है उसको पूरा डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा एंड फिर बारी आएगी ये वाला जो सेक्शन है इसको हटाने की। तो केबल को हटाने के लिए सबसे पहले यहाँ से केबल को ऑल द वे लूज़ करना पड़ेगा। आप चाहें तो डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं, बट लूज़ करना तो कंपलसरी है। तो इसको मैं जो इसका एडजस्टर नट है उसको ऑल द वे लूज़ करके छोड़ देता हूँ एंड उसके बाद में जो केबल है वो पूरी पीछे की साइड चली जाएगी। एंड उसका असर हमें यहाँ पर दिख रहा है। अभी तक मैंने इसको कुछ नहीं करा है, इसको जैसे छोड़ के गए थे वैसा ही है ये। इट इज़ जस्ट कि जो केबल है वो हमने आगे से लूज़ करी है तो उसका यहाँ पर इफेक्ट पड़ा है। तो अभी ये जो केबल है इसको सबसे पहले इस कैविटी में से निकालते हैं कुछ इस तरीके से, as you can see. And अभी इसको नीचे की साइड स्लाइड करते हुए यहाँ से रिलीज़ कर लेते हैं। तो अभी हमारी जो केबल है वो अलग हो चुकी है। एंड अभी ये जो पूरी यूनिट है इसको अलग करने के लिए सिर्फ हमें ये वाला जो है इसको डिस्कनेक्ट करना है। लेकिन इसको हम तसल्ली से एग्जामिन करेंगे, देखेंगे क्या इसमें डिसमेंटल करना है क्या नहीं। इसको हम यहाँ से खोल लेते हैं ताकि ये पूरी असेंबली आउट हो जाए एंड इस पर काम करना आसान हो, दिखाना भी आसान हो। तो उसके लिए सिंपली इसको इस तरीके से कंप्रेस करना है एंड फिर इसका जो ये एडजस्टर नट है इसको ऑल द वे रिमूव करके निकाल लेंगे। एंड उसके बाद में हमारी जो ये असेंबली है ये इस रोड के साथ ही फ्री हो जाएगी, जस्ट लाइक that.
तो ये आ गया अपना पूरा iBS सिस्टम। अब सबसे पहले इसकी जो थोड़ी बहुत डिसमेंटलिंग है वो करते हैं, उसके बाद में इसकी क्लीनिंग वगैरह करेंगे। बट उससे पहले यहाँ पर ये जो स्पीड पिन लगी हुई है इसको निकालना है बस, एंड ये जो स्प्रिंग है इसको अनलॉक करना है और ये अपना पूरा जो सिस्टम है वो निकल आएगा। अभी ये जो शाफ्ट है एक बार मैंने फिर से लगा रखी है चेक करने के लिए, इसमें अभी मैंने क्या चेक करा है वो इनकी क्लीनिंग हो जाएगी उसके बाद बताऊंगा। तो अभी सबसे पहले ये जो स्पीड पिन है इसको निकालते हैं और इस असेंबली को थोड़ा सा डिसमेंटल कर लेते हैं। Alright, so done with the cleaning, and cleaning करने के बाद में एक क्लियर पिक्चर है वो हमें देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर जितना भी कचरा था वो as you can see diesel से अच्छे से clean हो चुका है एंड उसके बाद मैं इनको वाटर वॉश कर दिया था। इसमें अंदर की साइड रस्टिंग थी जिसको मेटल wire ब्रश से मैंने अच्छे से clean कर लिया एंड ये आप क्लियर पिक्चर देख सकते हैं जिसके बारे में मैं बता रहा था। तो ये जो शाफ्ट है इसमें ये वाला जो सेक्शन है इस पर ये हमारा जो ब्रेक pedal है ये राइड करता है, और जब ये rust हो चुका है जो कि इसमें अंदर भी था तो ये दोनों आपस में हल्के हल्के rust वेल्ड हो गए थे, जिसकी वजह से pedal नीचे तो जा रहा था बट ऊपर नहीं आ पा रहा था क्योंकि स्प्रिंग में इतनी टेंशन नहीं थी कि वो इस rust को ओवरकम कर सके। तो अभी सोल्यूशन क्या है, इसको तो अंदर से clean कर दिया, इसको भी मैं सैंड पेपर से 180 ग्रिट का जो सैंड पेपर आता है जिसको नॉर्मल लैंग्वेज में रेगमाल बोलते हैं, उसकी हेल्प से इसकी जो रस्टिंग है उसको अच्छे से clean करूँगा। एंड उसके बाद में अब सीधी बात है जो क्वालिटी है इस क्रोम पॉलिश की वो इतनी अच्छी नहीं है, उसी की वजह से इतना कम टाइम में रस्टिंग आई है। बट इसके पीछे का रीज़न एक और भी है कि इस बाइक को वॉश करके 15-20 दिन तक खड़ा करा गया है, तो वो जो पानी है वो यहाँ पर रुका रहा एंड उसकी वजह से रस्टिंग आ गई। तो इसलिए अगर आप बाइक को वॉश करते हैं तो उसको चलाइए ज़रूर, वॉशिंग करने के बाद 2-4 किलोमीटर बाइक को चलाइए, उसके बाद उसको पार्क करिए। धोते ही अगर आप बाइक को खड़ा कर देंगे तो ये और भी बहुत सारी चीज़ों में होता है, सिर्फ इसी में नहीं। तो अभी सोल्यूशन क्या है, इसको सैंड पेपर से clean करते हैं एंड फिर से इसमें रस्टिंग ना आए इसलिए इसमें वाटरप्रूफ ग्रीस है वो यूज़ कर लेंगे, मतलब कुछ हद तक तो वो हेल्प करेगा ही करेगा। एंड प्रिवेंशन यही है कि वॉशिंग कर, करने के बाद में बाइक को चलाना है, पार्क नहीं करना है। तो अभी इसकी सैंडिंग करता हूँ मैं एंड उसके बाद में जितने भी पिवट्स हैं उन पर मैं wd40 use करने वाला हूँ, तो वो लगाते हैं एंड इन सारा जो ये सिस्टम है इसको बाइक में फिट करते हैं।
और आप लोगों को एक आइडिया देने के लिए एक बार ये जो शाफ्ट है इसको मैंने यहाँ पर इंस्टॉल करा है एंड इसमें से जो ब्रेक pedal है उसको निकाल लिया है। तो कुछ इस तरीके से ये जो यूनिट है ये हमारी बाइक में लगी रहती है एंड ये होल्ड रहता है एंड pedal है वो मूव करता है। तो अब पीछे की साइड से दिखाता हूँ कि ये एक्चुअली में वर्क कैसे करता है। तो लेट्स इमेजिन कि ये यहाँ पर होल्ड है एंड जो ब्रेक pedal है हमारा वो पूरा ऊपर की तरफ है। अब जैसे ही हम ब्रेक प्रेस करेंगे तो ये जो मूवमेंट है, ये इतना जो मूवमेंट हो रहा है, थोड़ा और क्लोजली देख लीजिए आप, ये इतना जो मूवमेंट हो रहा है ये सिर्फ और सिर्फ हमारा जो पीछे वाला ब्रेक है उसी को अप्लाई कर रहा है, ये जो मूवमेंट है। लेकिन इतना प्रेस करने के बाद जब हम और ब्रेक pedal को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि नीचे वाली असेंबली है वो मूव कर रही है। इसको बाहर निकालते हैं। अब देखना, ये हमारा सिर्फ पीछे वाला ब्रेक का मूवमेंट है एंड इसके बाद जब ये प्लेट यहाँ पर टकराती है तो ये एक तरीके से लॉक हो जाती है। अब जब हम pedal प्रेस करेंगे तो ये वाला जो है, ये वाली जो असेंबली है ये भी पुल होने लग जाएगी, एज यू कैन सी। तो कुछ इस तरीके से combi brake काम करता है। इतना मूवमेंट हमारा पीछे के ब्रेक का है एंड इससे आगे का दोनों का है, पीछे और आगे, और उसकी सेंसिटिविटी हम फ्रंट से कंट्रोल कर सकते हैं केबल का जो एडजस्टर नट है उसको लूज या टाइट करके। तो आई होप सारा जो फंडामेंटल है वो क्लियर हो गया होगा। अभी जितने भी पिवट पॉइंट्स हैं उन पर मैं लगाऊंगा WD40 and इस सारी असेंबली को करेंगे बाइक में इंस्टॉल। इंस्टॉलेशन की प्रोसेस वैसे ही है जैसे हमने डिसअसेंबली करी थी, तो उसमें कुछ detail में बताने वाला है नहीं, तो मैं जल्दी से करता हूँ एंड फिर देखते हैं कि जो प्रॉब्लम थी हमारी वो सॉल्व हुई या नहीं। ऑलराइट, सो जो असेंबली है वो पूरी कंप्लीट कर दी है, जो केबल है वो अटैच कर दी है, फ्रंट में से जो सेंसिटिविटी है वो भी डायल कर दी है जितनी मेरे हिसाब से रोड यूजेस के लिए होनी चाहिए। एंड दूसरी साइड का भी दिखा देता हूँ, वो शूट नहीं कर रहा था।
तो इस साइड जो स्प्रिंग थी मैन स्टैंड की वो लगा दी है एंड ये जो स्पीड पिन है वो चेंज कर दी है, न्यू डाल करके उसको लगा दिया है। तो अभी हमारा जो ibs का सिस्टम है वो सारा कंप्लीट हो चुका है। अब बारी आती है जो फाइनल क्वेश्चन है उसकी कि क्या ब्रेक pedal वापस अपनी पोजीशन पर जाएगा। तो इसको मैंने प्रेस कर दिया, पीछे वाले ब्रेक इंगेज हो रहे हैं एंड फ्रंट वाले भी इंगेज हो रहे हैं। अगर आप देख सकते हैं तो इनमें थोड़ा सा मूवमेंट दिखेगा आपको। तो अभी pedal प्रेस करा, रिलीज़ करते ही अपनी पोजीशन पर आ गया। तो यही हमें चाहिए था। ऑलराइट, सो असेंबली है वो कंप्लीट हो चुकी है। मेरे ख्याल से इस वीडियो में मैंने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं जो कि इस कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम में यूज़ होती हैं सभी कंपनीज़ के लिए। जो भी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ेंगी उनका सॉल्यूशन बता दिया है, प्रिवेंशन बता दिया है एंड जो इन जनरल आपको जानना चाहिए इस सिस्टम के बारे में वो भी बता दिया है। तो ओवरऑल कुल मिलाकर के बात यह है कि गवर्नमेंट ने एंड कंपनीज़ ने मिलकर के हमारे लिए एक और नया सिस्टम इम्प्लीमेंट कर दिया है मोटरसाइकिल्स में, जो कि हमारे लिए सेफ तो है बट उसकी maintanance बहुत ज़्यादा है। तो ये एक सरदर्दी है जो कि अब सबको मोल लेनी पड़ेगी। तो आई थिंक ये वीडियो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी या रही है अभी तक। तो अगर ऐसा है देन आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो नीचे की साइड आपको सुपर थैंक्स बटन मिलेगा, उसकी हेल्प से आप हमारी हेल्प कर सकते हैं। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में एफिलिएट लिंक्स मिल जाते हैं, उनके थ्रू अगर आप कुछ भी अमेजोन से परचेस करते हैं तो उससे भी हमारी हेल्प होती है, उससे आपके प्रोडक्ट्स की प्राइसेस नहीं बढ़ती हैं। तो वो एक और अच्छा तरीका है हमारी हेल्प करने का। उसके अलावा like, comment, share, subscribe and bell notification icon press करके तो आप हमारी हेल्प कर, कर ही सकते हैं। Instagram पे फॉलो कर लेना यार, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। एंड फेसबुक पर भी हैं हम, 150 से ऊपर, मतलब 150 के से ऊपर फॉलोअर्स हो चुके हैं फेसबुक पर। So that is also a good thing to celebrate. And इस channel पर भी बहुत जल्द 500 के होने वाले हैं, तो 500 के का कुछ बहुत जल्द स्पेशल आने वाला है रिलेटेड टू ऑटोमोबाइल्स। ये कैटेगरी पे तो अपन कर ही रहे हैं, इसके अलावा भी एक और कैटेगरी ऐड होने वाली है, तो गेस करो कमेंट में कि वो क्या हो सकती है। अभी के लिए बाय बाय।